Hello friends, NIDHISHRI ACADEMY से मैं हूँ आशीष और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं OPEC and OPEC plus countries के बारे में। तो इस लेक्चर में हम लोग OPEC and OPEC plus countries को तो पढ़ेंगे ही, लेकिन साथ ही में लास्ट ईयर 2020 में एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ था OPEC कंट्रीज से रिलेटेड, उसके बारे में भी हम लोग ज़रूर पढ़ेंगे। एक्चुअली क्या है, ये एक इकोनॉमिक्स का पोर्शन है, ये आपके MPPSC part 2 UNIT 1 economics का टॉपिक है। ये इकोनॉमिक्स में क्या रहता है, आपको current affairs के साथ रिलेट करना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हम लोगों को कमेंट लिखते हैं, मेल में हमसे पूछते हैं कि सर current affairs के लिए क्या करें। सर current affairs के लिए आप कुछ मत करिए, current affairs के लिए जो भी आपके syllabus में टॉपिक्स हैं जहाँ से करंट के क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट, जैसे हेल्थ सेक्टर, जैसे सर्विस सेक्टर, जैसे इकोनॉमिक्स का पोर्शन, उनके आप करंट प्रिपेयर कर लें। तो आज इस लेक्चर में हम लोग स्टैटिक पोर्शन भी देखेंगे और current affairs भी देखेंगे, प्लस इंडिया का क्या रोल था वो भी देखेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का लेक्चर, इंटरेस्टिंग होने वाला है, बने रहिए। तो पहले होता क्या था कि बहुत सारी ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं दुनिया में, कहीं कम ऑयल प्रोड्यूस हो रहा है, कहीं ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। जो बहुत ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ थी, जैसे सऊदी अरेबिया हो गया, वेनेजुला हो गया, इन सबने, इन सब की अपनी अपनी ऑयल मंडी थी। ये सब लोग जैसे मंडियों में सब्जी बेचा जाता है, इन लोग ऑयल बेचते थे। जिस देश को जहाँ से ख़रीदना हो वहाँ से ख़रीद ले। वेनेजुला मान लीजिए महंगा दे रहा है तो सब लोग सऊदी अरेबिया के पास चले गए, सऊदी अरेबिया ने महंगा कर दिया तो इक्वाडोर के पास चले गए। तो कोई एक यूनिफॉर्म प्राइस नहीं थी क्रूड ऑयल की, ठीक है। सब लोग अपने अपने दाम पे, जिसका जो मन कर रहा था उस दाम पे बेच रहे थे क्रूड ऑयल। बाद में ऐसा हुआ कि यार OPEC कंट्रीज़ बनाया जाए, एक संगठन बनाया जाए, एक Organisation बनाया जाए जहाँ पे एटलीस्ट हम लोग क्रूड प्राइसेस को स्टेबल तो कर सकें, पता रहे कि दुनिया में, वर्ल्ड में इस समय क्रूड प्राइसेस का दाम क्या है। और ये चीज़ कैसे स्टेबल होगा, जब हमारे पास सप्लाई हमें पता होगी और हमें डिमांड पता होगी। तो इन्होंने क्या किया, आज की डेट में तो ये 13 कंट्रीज़ हैं, उस समय 5 कंट्रीज़ ने मिलकर एक छोटा सा Organisation बनाया, Organisation of petroleum exporting countries. जिन देशों में बहुत ज़्यादा पेट्रोलियम होता था, बहुत ज़्यादा क्रूड ऑयल प्रोडक्शन होता था, उन सब ने मिलकर एक अपना Organisation बना लिया ताकि हमें पता रहे कि कितनी डिमांड आ रही है और हमें पता रहे कि कितनी सप्लाई करनी है और प्राइसेस भी स्टेबल रहे वर्ल्ड मार्केट में। इस प्रयोजन के कारण Organisation of petroleum exporting countries as a संगठन का निर्माण हुआ। तो अब चलते हैं आगे और देखते हैं कि हिस्ट्री क्या थी Organisation of petroleum exporting countries की। तो the OPEC was found in Baghdad, Iraq with the signing of an agreement in September 1960 by 5 countries, namely Islamic Republic of Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia and Venezuela. They were to become the founder members of the organisation. ये जो 5 ऑयल रिच कंट्रीज़ थी, मेजर ऑयल प्रोड्यूसर्स थे उस समय के 1960s के, ये पांचों देश, इराक हो गया, ईरान है, कुवैत है, सऊदी अरेबिया और वेनेजुला है। इन्होंने मिलकर एक संगठन बनाया कि अब हम देखते हैं कितनी सप्लाई है और कितनी डिमांड है और किस प्राइस पे हमें ऑयल बेचना है। इस मकसद के साथ इन्होंने 1960 में एक Organisation बनाया। फाउंडिंग मेंबर्स को याद रखिए, क्योंकि आपके syllabus में दिया हुआ है, तो जैसे तीन नंबर के क्वेश्चन में पूछ लिया कि यार फाउंडिंग मेंबर्स कौन कौन से थे, तो आपको याद रखना चाहिए कि ये पांच देश थे। बगदाद में इसको बनाया गया और 1960 में ये बना। अब देख लेते हैं कि इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं। तो पहला ऑब्जेक्टिव है unification and coordination of petroleum policies among member countries in order to achieve just and stable prices for petroleum producer. ये तो लिखने का तरीका है, मैं तो आपको पहले ही बता दिया कि एक स्टेबल प्राइसेस बनी रहे पेट्रोलियम की। देखिए स्टेबल प्राइसेस क्यों ज़रूरी है? अगर आप एक स्टेबल प्राइस बना के रहेंगे लोगों को पता चलेगा कि प्राइस कब गिर रही है, प्राइस कब उठ रही है। उस हिसाब से आप, अगर आप क्रूड ऑयल को एक मार्केट की तरह लेते हो तो आप उस हिसाब से उसमें इन्वेस्ट कर पाओगे। धीरे धीरे क्या होता गया, ऑयल बॉन्ड आते गए, लोग ऑयल के फ्यूचर्स में इन्वेस्ट करते हैं, लोग ऑयल का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं। तो ऑयल इकोनॉमी एक पूरी तरीके से मार्केट की तरह बन के उभर आई। आपको मालूम है प्राइसेस कब गिर रहे हैं, आपको मालूम है प्राइसेस कब उठ रहे हैं, कब इन्वेस्ट करना है कब नहीं करना है। तो इससे बहुत सारे इन्वेस्टर्स भी प्रमोट होते हैं। दूसरा यह है ensuring of an efficient economic and regular supply of petroleum to consuming nation and an adequate return of investment. एक तो पहले से ये पता चल गया कि यार टोटल डिमांड कितनी आ रही है, सारे देश इकट्ठा हो गए, पता चल गया कि यार हमारी प्रोडक्शन कितना है, हम कितना सप्लाई कर सकते हैं, तो उस हिसाब से जो है सप्लाई निरंतर बनी रहेगी। ये दो चीज़ें, निरंतर सप्लाई को बनाए रखना, प्राइस स्टेबल करना, ये दो ऑब्जेक्टिव के साथ OPEC का निर्माण हुआ। ये हम पहले भी बता चुके हैं, लिखने का तरीका हमने देख लिया। अब देख लेते हैं कि OPEC जो है कितना बड़ा संगठन है, उसमें कौन-कौन सी कंट्रीज़ आती हैं। तो OPEC में जो है बेसिकली आज की डेट में मई 2021 में जब हम लोग ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं तो टोटल तेरह कंट्रीज़ आती हैं एज ऑफ now. 2020, 1 जनवरी 2020 को इक्वाडोर छोड़कर चला गया OPEC का संगठन। 1 जनवरी 2019 कतर छोड़कर चला गया। कतर ने बोला कि अब भाई हम नेचुरल गैस पर ध्यान देंगे, नेचुरल गैस के प्रोडक्शन पर ध्यान देंगे, OPEC से हमें कोई लेना देना नहीं है। तो कतर, इक्वाडोर ये OPEC संगठन को छोड़ के चले गए। अभी तेरह कंट्रीज़ बची हैं। इन तेरह कंट्रीज़ को एक बार पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि ये आपके प्रीलिम्स में एकदम एग्जैक्ट ये क्वेश्चन बन सकता है कि इनमें से कौन सी जो है OPEC कंट्रीज़ नहीं है, तो फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। और अगर इक्वाडोर और कतर का नाम ले लिया तो फिर तो एलिमिनेट करते भी नहीं बनेगा। तो एक बार इस पर ध्यान दे दीजिए। अब इसमें एक चीज़ नई निकल के आती है कि OPEC प्लस क्या है। ऐसे बहुत सारे देश हैं जो ऑयल प्रोड्यूस करते हैं और भारी मात्रा में ऑयल एक्सपोर्ट भी करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो सब OPEC का ही पार्ट हो।
ऐसे कुछ देश हैं जो बाद में OPEC के साथ ही आ गए और उन्होंने बोला कि हम जो है सप्लाई साइड को मजबूत करने में आपकी मदद करेंगे, प्राइस स्टेबल करने में आपकी सहायता करेंगे। ऐसी कंट्रीज़ कहलाई OPEC प्लस कंट्रीज़। ठीक है, the non OPEC countries which export crude oil along with OPEC are termed as OPEC plus countries. OPEC plus this organisation was formed in 2017। OPEC plus countries include Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan and Sudan. तो OPEC कंट्रीज़ हैं टोटल तेरह, OPEC प्लस हैं दस, तेरह और दस ट्वेंटी थ्री। तो ये ट्वेंटी थ्री कंट्रीज़ जो हैं ninety percent of oil reserve इनके पास है और more than fifty percent of global oil supply ये लोग करते हैं। ठीक है, तो ये चाहें तो प्राइसेस बढ़ा दें, ये चाहें तो प्राइसेस घटा दें। अगर इन लोगों ने सप्लाई कम कर दी, सप्लाई कट कर दी, प्राइसेस एकदम से शूट अप हो जाएंगी। तो ये ट्वेंटी थ्री कंट्रीज़ का एक तरह से कहा जाए तो कार्टल है, यही ऑयल कंट्रोल करते हैं दुनिया भर में, ऐसा समझ लीजिए अभी। तो आगे बढ़ते हैं। ये जो OPEC का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? OPEC का हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में। OPEC प्लस का हेडक्वार्टर कहाँ है? OPEC प्लस का कोई हेडक्वार्टर नहीं है, ये जस्ट एक इनफॉर्मल Organisation है जो OPEC की सहायता करता है। OPEC का अलाय है, मान लीजिए OPEC एंड अलाइड। तो OPEC में तेरह कंट्रीज़ हो गई, अलाइड की दस कंट्री हो गई, टोटल तेईस कंट्री हो गई। बाकी OPEC प्लस का कोई हेडक्वार्टर नहीं है। OPEC का हेडक्वार्टर है वियना। ठीक है, तो ये ऑयल वॉर ट्वेंटी ट्वेंटी हुआ किसके बीच? ये सऊदी अरेबिया और रशिया के बीच ये वॉर हुआ। ये वॉर ऐसा था कि दोनों ही कंट्रीज़ अपनी ऑयल सप्लाई रोक ही नहीं रही थी। सऊदी अरेबिया लगातार ऑयल बनाता जा रहा था, बनाता जा रहा था और सो वॉज रशिया। तो जब सप्लाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई ऑयल की और डिमांड थी काफ़ी कम, तो ऑयल प्राइसेस जो है क्रैश हो गए। अब ये हुआ क्यों, कैसे हुआ, वो देखते हैं। तो इसके बैकड्रॉप में अगर हम लोग जाकर देखें तो उस समय चल रहा था कोरोना, हालांकि अभी भी चल रहा है कोरोना, लेकिन लास्ट ईयर जब नया नया कोरोना आया था तो पूरी दुनिया ही लॉकडाउन में आ गई थी। तो कोरोना का क्या इम्पैक्ट रहा ये देखते हैं। अब लास्ट ईयर क्या हुआ, जब कोरोना महामारी आई थी तो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में ट्रैवल करना पूरी तरीके से प्रतिबंधित था। आप एक देश से दूसरे देश ट्रैवल नहीं कर सकते, ट्रांसपोर्टेशन ना के बराबर था, पूरी दुनिया लॉकडाउन में थी, लोग अपने अपने घरों में थे, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ ठप हो रही थी। तो ये इन सारी वजहों से क्या होता गया, क्रूड ऑयल का डिमांड बेहद कम हो गया। लेकिन कुछ कंट्रीज़ थी जो अपने पॉलिटिकल मोटिव के चलते सप्लाई नहीं रोक रही थी और सप्लाई जो है क्रूड ऑयल की निरंतर बढ़ती जा रही थी। तो इससे हुआ क्या, ऑयल मार्केट कोलैप्स हो गया, ऑयल मार्केट क्रैश कर गया। बहुत सारे लोग जो ऑयल बॉन्ड लेके बैठे थे, बहुत सारे लोग जो फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट में डील करते हैं ऑयल के साथ, वो सब बिल्कुल तबाह हो गए और बर्बाद हो गए पूरी तरीके से।
तो ये पॉलिटिकल मोटिव क्या था, रशिया के क्या इंटेंशन थे, सऊदी अरेबिया के क्या इंटेंशन थे, वो देखते हैं आगे की स्लाइड्स में। पर ये पूरा ऑयल वॉर आपको समझ में आए उससे पहले देखना पड़ेगा कि सबसे बड़े प्रोड्यूसर कौन है क्रूड ऑयल के पूरी दुनिया में। तो इसमें आप देख सकते हैं कि सेकंड नंबर पे सऊदी अरेबिया, थर्ड नंबर पे रशिया है, लेकिन फर्स्ट नंबर पे कौन सा है, यूएसए। यूएसए में क्रूड ऑयल उत्पन्न नहीं होता है, यूएसए में उत्पन्न होता है शेल ऑयल। शेल ऑयल जो है एक अच्छा सब्स्टिट्यूट है क्रूड ऑयल का। कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता शेल ऑयल और क्रूड ऑयल में, थोड़ा सा नाइट्रोजन कंटेंट ज़्यादा होता है शेल ऑयल में, लेकिन जिस तरह से हम लोग क्रूड ऑयल को रिफाइन करते हैं और अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनाते हैं, जैसे एलपीजी बना लेते हैं रिफाइन करके, डीजल बनाते हैं, पेट्रोल बनाते हैं, उसी तरीके से आप शेल ऑयल को भी रिफाइन कर सकते हैं। तो शेल ऑयल को क्रूड ऑयल की ही कैटेगरी में जोड़ा जाता है। तो शेल ऑयल रिजर्व्स यूएसए में बहुत ज़्यादा है, इसलिए यूएसए जो है नंबर वन ऑयल प्रोड्यूसर है। और आपने एक चीज़ ध्यान दी होगी कि OPEC में यूएसए एग्जिस्ट नहीं करता है, यूएसए एक कंपटीटर है, ना कि OPEC का मेंबर, ठीक है। तो दोस्तों शेल गैस रिजर्व यूएसए में बहुत ज़्यादा है, बट कोई भी चीज़ इतनी आसानी से कहाँ मिलती है। शेल गैस जो है शेल रॉक्स में छुपा रहता है। शेल रॉक क्या है, ये एक सेडिमेंट्री रॉक है, आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा। शेल रॉक के अंदर गैस एंट्रैप्ड रहती है जिसको कलेक्ट किया जाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि एक ये ऑन शोर ड्रिलिंग प्रोसेस है। एक होता है ऑन शोर, एक होता है ऑफ शोर। ऑफ शोर मतलब ये है कि जब आप समुद्र के किनारे, जब आप ऑन सी बेड पेट्रोलियम की खोज करते हैं, ड्रिल करते हैं, तो इसमें फ़ायदा क्या होता है, एक तो ड्रिलिंग बहुत आसानी से हो जाती है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि ट्रांसपोर्टेशन का कोई खर्चा नहीं आता। ओशन के बगल में ही शिप खड़ी रहती है, आप टैंकर पे टैंकर जो है भरते चले जाओ पेट्रोलियम के। लेकिन ऑन शोर ड्रिलिंग में प्रॉब्लम हो जाती है, यहाँ पे ज़मीन के अंदर ड्रिल करना पड़ता है, ज़मीन के अंदर ड्रिल। दूसरी बात, आप ट्रांसपोर्ट कैसे करोगे, उसके लिए आपको एक प्रॉपर लॉजिस्टिक्स चाहिए। जैसे for example on shore, hence transportation requires a well robust pipe structure. Pipe में भरकर इन गैस को ट्रांसपोर्ट किया जाता है, उसके बाद रिफाइन किया जाता है, फिर बाकी सारा प्रोसेस होता है। तो जो शेल गैस है वो ऑन शोर प्रोसेस है। ऑन शोर इसकी हाइड्रोलिक फ्रैकिंग होती है, हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग होती है, तब जाकर कहीं ये, अ, शेल गैस निकलती है। तीसरा पॉइंट ये है कि shale gas requires horizontal drilling and hydraulic fracturing which itself a very cumbersome and expensive process. ये मैंने बता ही दिया कि इसकी एक विशेष तकनीक है horizontal drilling and hydraulic fracturing. Horizontal drilling कैसे करते हैं, जैसे मान लीजिए ये है आपके शेल रॉक, आपको नीचे दिख रहे होंगे जहाँ पे रॉक फॉर्मेशन लिखा हुआ है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जहाँ पे शेल रॉक होते हैं उसके परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर आपको ड्रिल करना है। उसके बाद एक विशेष तरीके का केमिकल होता है जिसमें केमिकल, सैंड और बहुत सारी चीज़ें मिलाकर बहुत ही हाई प्रेशर के साथ पानी जो है इसके अंदर पंप किया जाता है। एक पूरा गड्ढा बना लिया जाता है, लगभग हज़ार दो हज़ार फीट का गड्ढा बनाया जाता है। उसके गड्ढे के ऊपर इंटेंस वाटर प्रेशर और सैंड का मिक्सचर और बहुत सारे केमिकल का मिक्सचर करके प्रेशराइज्ड वाटर को गड्ढे के अंदर भरा जाता है। ये जो स्टीम होती है इन रॉक में क्रैक्स पैदा कर देती है, फ्रैक्चर पैदा कर देती है इन, इन रॉक्स में, शेल रॉक्स में। उसके बाद जो शेल रॉक से जो गैस निकलती है उसको एंट्रैप किया जाता है, उसके बाद उसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो ये बहुत ही एक्सपेंसिव प्रोसेस है, इतना आसान नहीं है। तो इस डायग्राम का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, सब कुछ इसी डायग्राम में लिखा हुआ है कि हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग और हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग कैसे होती है। ठीक है, अब हम लोग पुरानी स्लाइड की तरफ वापस लौटते हैं। डिमांड जो है क्रूड ऑयल का कम हो रहा था ड्यू टू कोरोना, और सप्लाई जो है वो निरंतर बनी हुई थी, तो Oil prices क्रैश हो रहे थे। ऐसे में सऊदी अरेबिया ने बोला कि यार अप-, हमें अपनी अपनी सप्लाई काटनी पड़ेगी ताकि Oil प्राइसेस को वापस से ठीक किया जा सके, बैलेंस पे लाया जा सके। Russia refuse to comply and took the opposite route of increasing their production. Russia ने बोला मैं तो सप्लाई नहीं काटूँगा, मैं तो सप्लाई करता जाऊँगा पेट्रोल को तब तक जब तक Oil प्राइसेस बिल्कुल नीचे ना गिर जाएँ। रीज़न ये है कि एक तो यूएसए इतनी मेहनत करके पैसा लगाकर शेल ऑयल निकालता है, ऊपर से क्रूड ऑयल के दाम इंटरनेशनल मार्केट में बेहद कम हो रहे हैं। तो ऐसे में यूएसए की जो प्राइवेट कंपनीज़ हैं, यूएसए की private companies which are dealing with shale oil production, वो तो सब डिब्बा बंद हो जाएँगी। मतलब क्रूड ऑयल निकालने में, शेल ऑयल निकालने में उनका पचास डॉलर जा रहा है, और जब बेचने गए तो पता चला कि तीस डॉलर ही है प्रति बैरल। तो इसमें फ़ायदा होगा कि नुकसान होगा? ये कोई इकोनॉमिकली वायबल सोल्यूशन थोड़ी ना है किसी भी बिजनेस का। आप कोई चीज़, आप कोई कपड़ा बनाते हैं, सौ रुपये लगा के बनाते हैं तो डेढ़ सौ रुपये में बेचेंगे। अब आपने सौ रुपये का कोई चीज़ बनाया, देखा कि मार्केट में उसकी प्राइस तो पचास रुपये ही है, तो क्या आप उस बिज़नेस में रहेंगे? तो रशिया ने भी यही चीज़ सोची। In Saudi Arabia, Iran, Russia etcetera, it is the government supporting the oil companies, so they would survive while USA would drown. Russia wants to throw USA off the energy radar and hence shot up its oil production. जैसे आप इंडिया की बात कर लीजिए तो जो ओएनजीसी है वो गवर्नमेंट एडेड है, गवर्नमेंट की पीएसयू है। उसी तरह Saudi Arabia, Russia, Iran, Iraq में जो भी ये ऑयल कंपनीज़ हैं वो गवर्नमेंट एडेड हैं, वो तो बच जाएँगी। बट यूएसए में जो शेल प्रोडक्शन होता है वो प्राइवेट कंपनीज़ के द्वारा होता है। तो अगर क्रूड ऑयल की मार्केट में कीमत बहुत कम होती जा रही है तो ये सारी प्राइवेट कंपनीज जो है शेल गैस प्रोडक्शन से बाहर निकल जाएँगी। वो लोग शेल गैस क्यों प्रोड्यूस करेंगी जब मार्केट में कीमत ही नहीं है तो? तो सवाल ये उठता है कि रशिया ऐसा कब तक करता रहेगा? लगातार सप्लाई पे सप्लाई बढ़ाता चला जाएगा, डिमांड कुछ है नहीं, तो एक दिन रशिया को खुद घाटा होने लगेगा। तो ऐसी स्थिति में हर देश का अपना अलग थ्रेशोल्ड लेवल पे होता है। फॉर एग्जाम्पल, जब तक Oil प्राइसेस 35 डॉलर प्रति बैरल के नीचे नहीं जाते, रशिया को कोई घाटा नहीं होगा। यदि क्रूड ऑयल का दाम 35 डॉलर प्रति बैरल हो जाए या इससे नीचे हो जाए तब रशिया को घाटा होना शुरू हो जाएगा। ऑल राइट, यही थ्रेशोल्ड लेवल यूएसए में शेल ऑयल के लिए 50 डॉलर प्रति बैरल है। तो यूएसए को तो बहुत पहले से ही घाटा होना शुरू हो जाएगा। जैसे ही 50 से नीचे गया क्रूड ऑयल का प्राइस, 49 गया, 48 गया, 47 गया, यूएसए के लिए ये इकोनॉमिकली वायबल नहीं होगा। और रशिया यही चाहता था। Russians have always been a chess player, बहुत अच्छे चेस प्लेयर होते थे रशियंस, दिमाग तो उनके पास है ही। और शेल इंडस्ट्री को इन्होंने नुकसान भी काफ़ी पहुंचाया यूएसए की। इनफैक्ट डोनाल्ड ट्रंप को इंटरवीन करना पड़ा था लास्ट ईयर कि मामला सब कुछ ठीक हो जाए, क्योंकि लास्ट ईयर जो है यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन भी थे। बहरहाल रशिया को सबक सिखाने के लिए सऊदी अरेबिया ने भी सप्लाई अपनी बढ़ा दी ताकि रशिया को जो है नुकसान होने लगे। और जब सऊदी अरेबिया ने भी अपनी सप्लाई बढ़ा दी तो क्रूड ऑयल के प्राइसेस एकदम लो पे आ गए, इतने नीचे गिर गए कि लास्ट ईयर 23.92 डॉलर प्रति बैरल प्राइस हो गया। अब रशिया को भी घाटा तेज़ी से होना चालू हो गया। रशिया बाद में सबक मान गया, सीख गया और उसने अपनी सप्लाई कट कर दी। यहाँ पे बीच में बहुत सारा ड्रामा हुआ, जो है डोनाल्ड ट्रंप भी आके सऊदी अरेबिया से बोले कि भाई ये सब क्या कर रहे हो, हमारे शेल ऑयल के जो प्रोड्यूसर हैं वो बेरोज़गार हुए जा रहे हैं। बाद में फिर ये सब OPEC प्लस कंट्रीज़ और OPEC कंट्रीज़ ने डिसाइड किया कि हम लोग अब अपनी अपनी सप्लाई कट करेंगे। और कितनी कट करेंगे, 1 मिलियन बैरल पर डे इतनी सप्लाई कट करेंगे, ठीक है। तो finally Russia agree to limit its oil supply, तो फाइनली रशिया जो है मान गया। तो ये था पूरा ऑयल वॉर, लगभग 1-2 महीने चला ये। तो इस पर हुआ क्या, इंडिया पर क्या इम्पैक्ट हुए ऑयल वॉर के? अब इसका इंडिया पे भी तो कुछ इम्पैक्ट हुआ होगा। लास्ट ईयर कोरोना चल रहा था, ऑयल के प्राइसेस बहुत कम हो गए, लेकिन फिर भी हम लोग ने देखा कि पेट्रोलियम और डीजल के प्राइस काफ़ी ज़्यादा हैं, 100 के ऊपर हैं इनफैक्ट। तो इम्पैक्ट क्या हुआ ऑयल वॉर का इंडिया पे, वो देखना पड़ता है। तो देखते हैं कि India is the third largest oil importer in the world. India जो है दुनिया का तीसरा लार्जेस्ट ऑयल इम्पोर्टर है। तो पहले दो कौन है? पहले नंबर पे यूएसए। यूएसए सबसे बड़ा प्रोड्यूसर भी है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टर भी है। यूएसए में ऑयल की बहुत ज़्यादा खपत होती है। सेकेंड नंबर पे चाइना, तीसरे नंबर पे India. Every dollar drop in the price of oil decreases the import bill by 10,700 crore. अगर एक डॉलर की भी कमी होती है, एक डॉलर अगर नीचे गिरता है क्रूड ऑयल प्राइस का, तो इंडिया को 10,700 करोड़ का फ़ायदा होता है। इतना बड़ा फ़ायदा सिर्फ एक डॉलर के ऊपर नीचे होने में। यहाँ तो पता नहीं कितने डॉलर गिर गया तेल। A fall in global prices positively impacted India's oil import and its trade deficit. A lower import bill could further help bridge the current account deficit. India जो है प्रीडोमिनेंटली एक इंपोर्ट डिपेंडेंट नेशन है। हम लोग एक्सपोर्ट ज़्यादा नहीं करते, इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं। तो हम लोग तेल इंपोर्ट करते हैं, अगर तेल सस्ता मिल रहा है तो हमें फ़ायदा होगा कि नहीं होगा? फ़ायदा होगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होना चाहिए हमको।
लेकिन उतना फ़ायदा हुआ नहीं इंडिया को। उसके पीछे क्या-क्या वजह थी वो भी देखते हैं। The centre's fiscal situation remained stretched due to economic slowdown triggered by COVID nineteen. COVID nineteen की वजह से पूरी दुनिया में रिसेशन आया हुआ था, इंडिया में भी रिसेशन आया हुआ था। इंडस्ट्रीज़ बंद पड़ी थी, ट्रांसपोर्टेशन कुछ हो नहीं रहा था, तो क्रूड ऑयल सस्ते में ख़रीद कर करेंगे भी क्या जब डिमांड ही नहीं है क्रूड ऑयल की। तो सस्ते में अगर ख़रीद भी लिया इंडिया ने तो इंडस्ट्रीज़ बंद है, ट्रांसपोर्ट बंद है, एयरलाइंस बंद है, तो उस क्रूड ऑयल का करें क्या। Hence government try to make up shortfall by increasing tariff on oil. Government को पैसा भी नहीं मिल रहा था, पैसा कमा ही नहीं पा रही थी गवर्नमेंट, कुछ, कुछ प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा था, तो पैसा कहाँ से कमाएगी। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो भी उसको घाटा हो रहा है उसको ऑफसेट करने के लिए पेट्रोल और डीजल के दाम कम नहीं किए, बल्कि उन पर एक्साइज बढ़ा दिया। The demand for fuel was itself very tepid, so a fall in prices won't in, won't instigate people to consume more oil. यही बोला जा रहा है कि डिमांड जो है वो फ्यूल ऑयल की इतनी ज़्यादा थी नहीं, लोग अपने घरों में बंद थे, लोग सड़कों पे घूम नहीं रहे थे, ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो रहा था, इंडस्ट्रीज़ नहीं चल रही थी, तो डिमांड वैसे भी फ्यूल की बहुत कम थी। ठीक है। Fall of rupee against dollar also offsetted some of the gains from falling crude oil. जो क्रूड ऑयल के सस्ता होने से जो लाभ हुआ वो ऑफसेट हो गया काफ़ी हद तक, क्योंकि हमारा जो रुपए है वो भी काफ़ी गिर गया था डॉलर के मुकाबले। लास्ट ईयर तो इनफैक्ट वन डॉलर जो है छिहत्तर रुपये के बराबर हो गया था, सेवेंटी सिक्स रुपीज़ के बराबर एक डॉलर हो गया था। इस हद तक हमारे रुपए की वैल्यू गिर गई थी। तो जब रुपए की वैल्यू गिर जाती है तो हमें ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं कोई चीज़ इंपोर्ट करने के लिए। For example foreign, foreign market में कोई चीज़ जो है एक डॉलर में मिल रही है, अब रुपए बहुत मजबूत है, चालीस रुपये का ही एक डॉलर है, तो हम चालीस रुपये में फटाक से चीज़ खरीद लाएंगे। अब वही चीज़ जो है हमारा रुपये क्योंकि बहुत गिर गया है, सौ रुपये पहुंच गया है एक डॉलर, तो अब हमें सौ रुपये खर्च करने पड़ेंगे उसी एक डॉलर की चीज़ को अपने पास लाने के लिए। तो चूँकि डॉलर जो है बहुत मजबूत हो गया था, रुपये बहुत कमज़ोर हो गया था, तो जो हम लोग इंपोर्ट कर रहे थे क्रूड ऑयल वो भी हम पर महंगा पड़ रहा था। तो क्रूड ऑयल सस्ता होने से जो फ़ायदा हुआ वो इन सारे कारणों की वजह से वो फ़ायदे जो है ऑफसेट हो गए। कोई बहुत ज़्यादा एज सच इंडिया को कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल पाया। दूसरी बात यह है कि जब कोई चीज़ सस्ती हो जाती है तो उसका क्या करना चाहिए। जब कोई चीज़ सस्ती हो जाती है तो हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा उस चीज़ को स्टोर करके रख लें, क्योंकि हमें मालूम है कि एक ना एक दिन उसके प्राइसेस तो बढ़ेंगे ही। अब आज देखिए, आज की डेट में क्रूड ऑयल का क्या दाम है, सिक्सटी वन डॉलर प्रति बैरल। उस समय कितना हो गया था, तीस से नीचे चला गया था लास्ट ईयर, जस्ट हाफ हो गया था।
तो जब कोई चीज़ सस्ती हो जाती है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा उसे ख़रीद कर एक जगह स्टोर कर लें, ठीक है। तो इसलिए इंडिया के पास है strategic petroleum reserve, strategic petroleum reserve. These are huge stockpiles of crude oil to deal with any crude oil related risk. वही चीज़ें मैंने बताया कि किसी भी तरीके का रिस्क अगर सप्लाई साइड में होता है तो इन चीज़ों से बचने के लिए हम लोग कुछ क्रूड ऑयल अपने पास पहले से जमा रख लें। India is a member of International Energy Agency and as per IEA each country has an obligation to hold emergency oil stock. Emergency oil stock जो है अपने पास होल्ड करना ज़रूरी है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के, के जो एग्रीमेंट है उनकी वजह से। तो इंडिया ने जो है पेट्रोलियम रिजर्व्स अपने स्टॉक भी कर लिए, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इंडिया के पास बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स नहीं है। मतलब इंडिया की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। इंडिया के पास इस समय ऑपरेशनल स्थिति में तीन स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व हैं, जो विशाखापट्टनम में है, मैंगलोर में है और पादूर कर्नाटका में है। सिर्फ तीन स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स हैं इंडिया के पास। उसके अलावा कुछ अपकमिंग पेट्रोलियम रिजर्व्स हैं जो अभी तक संचालित नहीं हो रहे हैं, अभी तक चालू नहीं है, ऑपरेशनल स्थिति में नहीं है, ठीक है। ये उड़ीसा में है और कर्नाटका में एक और स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व बन रहा है। तो इंडिया की जो टोटल कैपेसिटी है वो सिर्फ साढ़े नौ दिन की है। मतलब अगर इंडिया में क्रूड ऑयल इंपोर्ट होना बंद हो जाए तो इंडिया अपने रिजर्व्स की मदद से नौ दिन तक या साढ़े नौ दिन तक चल सकता है। बाकी देशों में ऐसा नहीं है। फॉर एग्जांपल यूएसए जो सबसे बड़ा ऑयल इंपोर्टर है, सबसे ज़्यादा खपत है यूएसए में ऑयल की, वो थर्टी नाइन डेज़ तक चल सकता है अगर उसके पास ऑयल सप्लाई आनी ही बंद हो जाए। अगर ऑयल सप्लाई आनी बंद हो जाए, यूएसए आज की डेट में ऑयल इंपोर्ट करना बंद कर दे तो भी पूरा देश थर्टी नाइन दिन तक चल सकता है। सिमिलरली चीन ट्वेंटी वन डेज़ तक चल सकता है। जापान, जापान में खपत भी कम है तो वन ट्वेंटी सिक्स डेज़ तक चल सकता है। लेकिन वहीं इंडिया जो है सिर्फ नौ दिन तक चल सकता है बिना ऑयल इंपोर्ट के। तो हमारे पास जो है पेट्रोलियम रिजर्व्स की कैपेसिटी भी बहुत कम थी, तो हम जितना लाभ उठा सकते थे क्रूड ऑयल के कम होने से, उतना लाभ हम लोग उठा नहीं पाए। हालांकि पेट्रोलियम मिनिस्ट्री से एक नोटिस आया हुआ था कि पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ने ये कहा था कि लगभग इंडिया ने पाँच हज़ार करोड़ के फॉरेक्स रिजर्व अपने बना लिए हैं बिकॉज ऑफ ये क्रूड ऑयल में जो नुकसान हुआ उससे। लेकिन फिर भी ये कोई बहुत ज़्यादा नहीं था। इंडिया जो है इस क्रूड ऑयल का बहुत ज़्यादा लाभ नहीं उठा पाई, इस ऑयल वॉर का बहुत ज़्यादा लाभ नहीं उठा पाई। क्यों नहीं उठा पाई, उसके पीछे रीज़न बहुत सारे थे। एक तो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक था, ऊपर से हमारा जो रुपए था उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा गिर गई थी, ठीक है। दूसरी बात, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चरल लाकूने हैं हमारे देश में, इतना ज़्यादा कैपेसिटी नहीं है स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व की। तो इन सारी चीज़ों की मदद से इंडिया जो है जितना फ़ायदा उठा सकता था, जितना लोगों को फ़ायदा दे सकता था, उतना नहीं दे पाया।
तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपके लाइक, शेयर और सब्सक्राइब से हमको बल मिलता है और हम लोग बेहतर लेक्चर बनाने के लिए प्रेरित होते हैं। तो मैं मिलूँगा आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय। अपने स्वास्थ्य का, अपना और अपनों का ख्याल रखिए।